दालचीनी एक मसाला है जिसका उपयोग भोजन का स्वाद बढ़ाने के लिए किया जाता है। दालचीनी न केवल एक जड़ी बूटी है, बल्कि स्वास्थ्य की समस्या को ठीक करने में औषधीय के रूप में कार्य करती है। इसके अलावा दालचीनी के तेल भी हमारे सेहत के लिए लाभदायक माना जाता है। दालचीनी के तेल का उपयोग बड़े पैमाने पर जड़ी बूटी युक्त क्रीम व साबुनों में किया जाता है, जो त्वचा के मुहासे की समस्या को कम करने में मदद करता है। इसके अलावा दाग धब्बों को कम करने में प्रभावकारी होता है। कुछ शोधकर्ता के अनुसार पेट में अल्सर की समस्या पैदा करने वाले बैक्टीरिया को समाप्त करने दालचीनी तेल प्रभावकारी होते हैं। अगर आप तेल का उपयोग करना चाहते हैं तो एक बार चिकित्सक से परामर्श करें। यदि अधिक गंभीर समस्या है तो तेल का उपयोग करने के बजाय चिकित्सक से संपर्क करना चाहिए। जिन लोगों को दांत में दर्द की शिकायत रहती है, वे दालचीनी के तेल को रुई से दांतों में लगाएँ। इससे आराम मिलेगा। 10 से 15 ग्राम दालचीनी पेट के बहुत से रोगों में उपयोगी है। दालचीनी का उपयोग बुखार में भी किया जा सकता है। दालचीनी भूख को बढ़ाने में बहुत कारगर है। उसके लिए आपको दालचीनी, इलायची, शुंठी का चूर्ण बनाकर भोजन के पहले सुबह शाम ले। दालचीनी के तेल की मालिश करें, इससे भी सिर के दर्द में आराम मिलता है। हृदय की समस्या के शुरुआती लक्षणों को कम करने में दालचीनी तेल फायदेमंद होता है। दालचीनी तेल के अर्क में कुछ ऐसे गुण मौजूद होते हैं जो कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में मदद करते हैं। यदि खराब कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम हो जाती है तो शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होता है। इसलिए दालचीनी के तेल हृदय के लिए फायदेमंद होते हैं। आंखें फड़कती रहती हैं। दालचीनी का तेल आंखों के ऊपर पलक पर लगाएं। इससे आंखों का फड़कना बंद हो जाता है और आंखों की रोशनी भी बढ़ती है। मधुमेह से पीड़ित लोगों के लिए दालचीनी तेल फायदेमंद साबित होती है। कुछ अध्ययन के अनुसार दालचीनी तेल में अच्छी मात्रा में एंटी डायबिटीज होता है, जो डायबिटीज को नियंत्रण करने में मदद करता है। इसके अलावा डायबिटीज में भी प्रभाव हो सकती है। डायबिटीज की मात्रा अगर पहले से नियंत्रण में है तो तेल का उपयोग न करें। दालचीनी का उपयोग हिचकी को ठीक करने के लिए किया जाया है। वैसे तो हिचकी आना एक बहुत आम बात है, पर किसी किसी को जब हिचकी ज्यादा आती है तब वो दालचीनी का उपयोग कर सकता है।
हिचकी के लिए 10 से 15 ग्राम दालचीनी का काढ़ा बनाकर पिए। दालचीनी शरीर के लिए बेहद गर्म होती है। इसके अत्यधिक उपयोग से फोड़े या फुंसी आ सकती है। दालचीनी का उपयोग किसी भी गर्भवती महिला को नहीं करना चाहिए, इससे गर्भ गिरने का खतरा रहता है। दालचीनी में कूमेरिन होता है, जो कि लिवर को हानि पहुंचा सकता है। दालचीनी का उपयोग रोजाना ना करे। दालचीनी की जिस लोगों के एलर्जी है, वो दालचीनी का उपयोग ना करे।